संपूर्ण बिहार के लोक शिक्षाओं से संबंधित आज मैं एक ऐसा डॉक्यूमेंट प्रस्तुत करने जा रहा हूँ, जिस डॉक्यूमेंट को बिहार सरकार के प्रधान सचिव, शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव ने जिसको जारी किया था। और ऐसा कहें कि लोक शिक्षाओं का अभी तक जो भी कानूनी रूप से प्रयास रहा है, एक यही ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसको प्रधान सचिव के द्वारा पारित किया गया है और ये शिक्षा विभाग के रिकॉर्ड में आज भी ये मौजूद है। तो वो डॉक्यूमेंट इम्पोर्टेंट है, इसको जानने समझने की बात है, ताकि क्या है कि आपको समझ में आ सके कि लोक शिक्षक अगर चाहे तो प्रयास करके अपना खोया मुकाम हासिल कर सकते हैं। मैं चाहता हूँ उस डॉक्यूमेंट को आपके सामने प्रस्तुत करना। बिहार सरकार शिक्षा विभाग आदेश दस अठारह याचिका संख्या इक्कीस चार जीरो छः ऑब्लिक दो हज़ार तेरह मोहम्मद मेराजुद्दीन अध्यक्ष लोक शिक्षक संघ एवं अन्य बनाम राज्य सरकार में माननीय उच्च न्यायालय पटना द्वारा दिनांक बीस ग्यारह दो हज़ार चौदह को पारित आदेश के आलोक में आवेदक एवं विभागीय पक्ष को सुनने के उपरांत यह आदेश पारित किया जा रहा है। इसका नियम दो, दिनांक बीस ग्यारह दो हज़ार चौदह को पारित आदेश में इस मामले को याचिका संख्या चौदह चार तिरानवे ऑफ 2008 में माननीय न्यायालय द्वारा दिनांक 21 तीन 2012 को पारित आदेश के आलोक में निष्पादित किया गया है। याचिका संख्या चौदह चार तिरानवे ऑब्लिक दो हज़ार आठ एवं संलग्न बाद में माननीय न्यायालय का आदेश है कि आवेदकों को अपना आवेदन प्रधान सचिव के समक्ष देने की छूट दी जाती है। प्रधान सचिव पंचायत शिक्षा मित्र एवं लोक शिक्षा के संदर्भ में सरकार की योजना जिसका पद पूर्व में समाप्त हो गया है, से संबंधित मामले को सरकार के समक्ष रखते हुए निर्णय प्राप्त करेंगे कि पंचायत शिक्षा मित्र को दिए जाने वाली सुविधा लोक शिक्षक को दी जाए या नहीं। इसका नियम तीन, आवेदकों के अभ्यावेदन पर दिनांक ग्यारह सात दो हज़ार पंद्रह को सुनवाई की तिथि निर्धारित की गई। अपरिहार्य कारणवश निर्धारित तिथि को सुनवाई नहीं हो सकी तथा अगली सुनवाई की तिथि दिनांक अठारह सात दो हज़ार पंद्रह को निर्धारित की गई। उक्त तिथि को ईद का अवकाश होने के कारण अगली सुनवाई की तिथि पच्चीस सात दो हज़ार पंद्रह को निर्धारित की गई। उक्त तिथि को मोहम्मद मेराजुद्दीन अध्यक्ष एवं सचिव बिहार प्रदेश लोक शिक्षा संघ की ओर से मोहम्मद सरफराज सुनवाई में उपस्थित हुए तथा उनके द्वारा लिखित रूप से दिया गया कि याचिका के आवेदक संख्या एक एवं दो क्रमशः अध्यक्ष एवं सचिव ने सुनवाई में भाग लेने हेतु इन्हें अधिकृत किया गया है तथा वे स्वयं याचिका के आवेदक संख्या तीन है, इनका पक्ष सुना गया। चार, इनका कथन है कि इन्होंने लोक शिक्षकों के समायोजन नियोजन पूर्व अनुभव के आधार पर करने हेतु याचिका दायर किया था। ये सभी लोक शिक्षक के रूप में कार्यरत रहे हैं। इनकी नियुक्ति योग्यता, पात्रता एवं अधिमानता के अनुसार साक्षात्कार लेकर किया गया था। सभी ने लोक शिक्षक के रूप में शिक्षण कार्य किया है तथा मानदेय का भुगतान भी हुआ है। सभी लोक शिक्षक की उम्र काफ़ी अधिक हो गई है, जिसके कारण इन सभी का सरकारी सेवा में प्रवेश संभव नहीं है। इसका चार का दो, इनका कथन है कि इनके संघ के द्वारा पूर्व में भी याचिका संख्या चौदह चार तिरानवे अब्लिक दो हज़ार आठ दायर की गई थी, जिसमें माननीय न्यायालय द्वारा दिनांक इक्कीस तीन दो हज़ार बारह को आदेश पारित करते हुए इन सभी को समायोजित करने का आदेश दिया गया था। पुनः इनके द्वारा याचिका संख्या इक्कीस चार जीरो छः अब्लिक दो हज़ार तेरह दायर किया गया, जिसमें दिनांक बीस ग्यारह दो हज़ार चौदह को पारित आदेश में पूर्व के आदेश को संपुष्ट किया गया। इसका नियम तीन, इनका अनुरोध है कि लोक शिक्षकों का समायोजन पूर्व के अनुभव को आधार मानकर सरकार द्वारा संचालित किसी भी विभाग में किया जाए। यह कार्य न्याय हित एवं जनहित में आवश्यक है। फिर इसका आगे है नियम पाँच, अभिलेख पर उपलब्ध अधो हस्ताक्षरित द्वारा पारित आदेश दिनांक ज्ञापक तेईस दिनांक सात एक दो हज़ार पंद्रह के अवलोकन से ज्ञात होता है कि याचिका संख्या बारह जीरो सत्ताईस ऑब्लिक दो हज़ार बारह मोहम्मद मुनाजिर अंसारी एवं अन्य बनाम राज्य सरकार में दिनांक सोलह सात दो हज़ार बारह को पारित आदेश के आलोक में लोक सेवकों के समायोजन पर विस्तृत आदेश पारित करते हुए दावे को अस्वीकृत किया गया है। छः, याचिका संख्या चौदह चार तिरानवे ऑब्लिक दो हज़ार आठ एवं संलग्न वादों में दिनांक इक्कीस तीन दो हज़ार बारह को पारित आदेश से संबंधित याचिका संख्या चौरासी अब्लिक दो हज़ार बारह का अवलोकन किया गया, जिसमें राज्य सरकार के स्तर पर समीक्षा की गई। समीक्षा में निम्नांकित तथ्य पाए गए। छः का एक, विभागीय पदनांक बाईस उनतीस दिनांक पाँच नौ दो हज़ार एक का अवलोकन किया गया, जिसमें उद्धृत है कि सरकार, समुदाय एवं सभी संबद्ध पक्ष को यह पूर्णतः स्पष्ट होना चाहिए कि शिक्षा गारंटी केंद्र सरकारी विद्यालय नहीं है, इसके शिक्षक सरकारी कर्मचारी नहीं हैं। ये विद्यालय इसमें पढ़ने वाले विद्यार्थी एवं इनमें पढ़ाने वाले शिक्षक सभी का एकमात्र एवं अन्योन्याश्रय संबंध स्थानीय समुदाय से है। इसका संचालन, पढ़ाई की गुणवत्ता, लड़कों का शत प्रतिशत नामांकन, शून्य छिजन एवं केंद्र के लिए आवश्यक सुविधा मुहैया कराना समुदाय का दायित्व है। यह विद्यालय पूर्णतः समुदाय की संपत्ति दायित्व है।
इस प्रकार शिक्षा गारंटी केंद्र एक वैकल्पिक शिक्षा केंद्र के रूप में वैसे पोषक क्षेत्र में शुरू किया गया था जहां प्राथमिक विद्यालय उपलब्ध नहीं था। इन केंद्रों को संचालित करने का दायित्व लोक शिक्षकों को दिया गया था। नियम इसी का दो। यह तथ्य भी अंकनीय है कि वर्ष उन्नीस सौ उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार के उपरांत राजकीय राजकीयकृत विद्यालय में सहायक शिक्षकों की नियुक्ति नहीं होने के कारण प्राथमिक एवं मध्य विद्यालयों में शिक्षकों का पद रिक्त हो रहा था। साथ ही छात्र छात्राओं के नामांकन के अनुरूप शिक्षकों की अतिरिक्त इकाई की आवश्यकता भी थी। इसी पृष्ठभूमि में ग्रामीण क्षेत्र के प्राथमिक एवं मध्य विद्यालय में पंचायत शिक्षा मित्र का नियोजन स्वीकृत एवं आवश्यकतानुसार अतिरिक्त पद पर किया गया। इनके नियोजन की अर्हता मूलतः एन सी टी ई द्वारा प्रतिपादित सिद्धांतों के अनुरूप समय समय पर निर्धारित की गई। पंचायत शिक्षा मित्र पारा शिक्षक के रूप में कार्य करते थे। इस प्रकार लोक शिक्षक एवं पंचायत शिक्षा मित्र के शैक्षणिक कार्य की प्रकृति, नियुक्ति की प्रक्रिया, योग्यता आदि में भिन्नता है। नियम तीन, इस प्रकार लोक शिक्षक एवं पंचायत शिक्षा मित्र की आपसी तुलना नहीं की जा सकती है। जहाँ तक लोक शिक्षकों की सेवा को नियमित करने का सरकारी आश्वासन का प्रश्न है तो उपलब्ध आवेदनों एवं संलग्न कागजातों में कोई ऐसा साक्ष्य दृष्टिगत नहीं हुआ जो यह संपुष्ट करे कि निदेशालय अथवा विभाग द्वारा लोक शिक्षकों के समायोजन का औपचारिक वादा आश्वासन दिया गया हो। इसी का नियम चार, यह भी उल्लेखनीय है कि बिहार पंचायत प्रारंभिक शिक्षक नियोजन एवं सेवा शर्त संशोधन नियमावली 2008 के तहत अप्रशिक्षित उम्मीदवारों की मेधा सूची तैयार करने में सरकार द्वारा पूर्व में संचालित लोक शिक्षण केंद्रों के लोक शिक्षक, विद्यालय में पढ़ाने वाले पूर्व के शिक्षा मित्र, अनौपचारिक शिक्षा के अनुदेशक तथा बिहार शिक्षा परियोजना द्वारा संचालित प्रयास केंद्र, अंगना, अपना विद्यालय, बाल वर्ग एवं वैकल्पिक शिक्षा केंद्रों में शिक्षण कार्य का अनुभव प्राप्त कर्मियों को सम्यक अधिभार वेटेज दिया जाएगा का प्रावधान किया गया था। इसके तहत एक वर्ष या अधिक शिक्षण अनुभव वाले अभ्यर्थी को मेधा अंक की गणना में 20 अंक अतिरिक्त जोड़ा गया। इस प्रावधान के अनुरूप वर्ष 2010 में कतिपय अभ्यर्थी जो पूर्व में लोक शिक्षक के रूप में कार्य किए थे नियोजित भी किए गए। इसी का पाँच, बच्चों का मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा अधिनियम 2009 एवं बिहार राज्य बच्चों का मुफ्त एवं अनिवार्य अनिवार्य निर्धारित शिक्षा नियमावली 2011 के तहत शिक्षकों के की नियुक्ति हेतु न्यूनतम योग्यता एवं अर्हता निर्धारित की गई। उक्त अधिनियम के अनुपालनार्थ राज्य सरकार द्वारा बिहार पंचायत प्रारंभिक शिक्षक नियोजन एवं सेवा शर्त नियमावली 2012 एवं बिहार नगर प्रारंभिक शिक्षक नियोजन एवं सेवा शर्त नियमावली 2012 अधिसूचित की गई, जिसके तहत संबंधित नियोजन इकाई द्वारा शिक्षकों के नियोजन की कार्रवाई की जा रही है। इस प्रक्रिया के तहत अन्य अभ्यर्थियों के साथ लोक शिक्षक के रूप में कार्यरत रहे अभ्यर्थी भी शिक्षक के पद पर नियो नियोजन हेतु संबंधित नियोजन इकाई में आवेदन कर सकते थे। वर्तमान में शिक्षक पद के लिए शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण होने एवं प्रशिक्षित होने की अनिवार्यता भी लागू है। सात, उक्त स्थिति में लोक शिक्षकों का समायोजन पंचायत शिक्षक के पद पर दिनांक एक सात दो हज़ार छः के प्रभाव से करने का न तो कोई औचित्य है और न ही वैधानिक आधार बनता है। वर्तमान मामले को माननीय न्यायालय द्वारा याचिका संख्या चौदह चार तिरानवे ऑब्लिक दो हज़ार आठ में पारित आदेश के आलोक में निष्पादित किया गया है तथा उक्त मामले में सरकार का निर्णय है कि लोक शिक्षा का समायोजन किया जाना वैधानिक दृष्टि से समीचीन नहीं है। अतः उपयुक्त तथ्यों एवं सरकार के निर्णय के आलोक में आवेदकों से प्राप्त आवेदन को अस्वीकृत करते हुए समायोजन, सामंजन के दावे को भी अस्वीकृत किया जाता है। आर के महाजन, प्रधान सचिव, शिक्षा विभाग, दिनांक इकतीस आठ दो हज़ार पंद्रह। तो इस प्रकार से ये शिक्षा विभाग का, बिहार के शिक्षा विभाग का ये स्टैंड है और अभी तक लोक शिक्षाओं के इतिहास में ये रिकॉर्ड ही सबसे महत्वपूर्ण रिकॉर्ड है। इसमें जो भी लिखा गया है प्रधान सचिव आर के महाजन द्वारा, वो हम सभी सुन लिए, समझ लिए, लेकिन इसमें जो लोक शिक्षाओं का इसमें सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है ये है, इसको फिर से समझा जाए। इस प्रावधान के अनुरूप वर्ष 2010 में कतिपय अभ्यर्थी जो पूर्व में लोक शिक्षक के रूप में कार्य किए थे, नियोजित भी किए गए। यानी इस बात को सरकार लिखित रूप में स्वीकार कर रही है कि कुछ लोक शिक्षक नियोजित भी किए गए। तो जैसा कि अनौपचारिक अनुदेशकों को जो जीत मिली सुप्रीम कोर्ट से, उसका ये कारण बना, उनका ऐसा कहना था कि जब आपने एक ही पत्रांक दिनांक पर अनौपचारिक अनुदेशकों का आपने बहाली किया और हमारे लिए जो सुपरवाइजर का कार्य प्रखंड लेवल पर कर रहे थे, जिनका योग्यता ग्रेजु ग्रेजुएशन था, बीए पास था, वो भी थे। जब आपने उनको कुछ सुपरवाइजर को जो केस लड़े, उनको आपने क्या किया कि या तो बीओ के पद पर या कृषि पदाधिकारी के पद पर आपने समायोजन कर लिया, यानी हाई कोर्ट से वो केस जीत गए थे, उनको समायोजन कर लिया गया। तो उसी पतनांक दिना पर हम भी बहाल हुए थे, हमको क्यों नहीं? और उसका रिजल्ट ये है कि बिहार के जो भी अनौपचारिक अनुदेशक थे वो आज क्या है, जो प्रयास किए वो सफल रहे।
तो इसमें जो एक बात जो है आपके लिए लोक शिक्षकों के लिए संजीवनी है, चूँकि यही एक ऐसा रिकॉर्ड है जिसमें बिहार सरकार प्रधान सचिव ने लिखा है कि वर्ष 2010 में कतिपय अभ्यर्थी जो पूर्व में लोक शिक्षक के रूप में कार्य किए थे, नियोजित भी किए गए, बजाब तब वो स्वीकार कर रहे हैं। तो यहाँ जो मामला बनता है मूल अधिकार के हनन का बनता है, और जब कुछ बहाल कर लिए गए तो शेष को क्यों नहीं। तो अफसोस ये रहा कि क्या है कि लोक शिक्षक उनका मैं जैसा अनुभव करता हूँ कि सभी संघ में, सभी ग्रुप में उसका कोई ना कोई रिंग लीडर होता है, कोई ना कोई टीम लीडर होता है। और लोक शिक्षकों के सामने ऐसा विडम्बना है कि लोक शिक्षक किसी को टीम लीडर समझने के लिए तैयार नहीं रहते हैं, किसी को रिंग लीडर समझने के लिए तैयार नहीं है। और तो और क्या है कि इनका न तो कोई दशा है न कोई दिशा है। इसको एक गांव के भाषा में कहा जाता है कि बिना पेंदी का लोटा, यानी ये कब क्या कहेगा, कब क्या करेगा, कब किसका सुनेगा, कब किसके साथ क्या करेगा। अभी तक जो पुराना रिकॉर्ड अनुभव कहता है कि लोक शिक्षकों का समझिए तो अपना दिमाग ऐसा कहा जाए जो पढ़ लिख के भी बेवकूफ़ रहना, तो ऐसा जो लक्षण होता है लोक शिक्षक में अभी तक देखने को मिलता है। तो इसमें स्पष्ट लिखा गया है कि कुछ लोक शिक्षक नियोजित किए गए, या तो बिहार के लोक शिक्षक इस पर फोकस नहीं किए, इस पर ध्यान नहीं दिए और शिक्षा मित्र से तुलना किए, अच्छी बात है, लेकिन कुछ लोक शिक्षक नियोजित किए गए हैं, ये प्रधान सचिव द्वारा ये लिखित दस्तावेज है। जब कुछ कर लिए गए हैं तो कुछ क्यों नहीं। तो कुल मिलाकर कहें कि लोक शिक्षक ऐसा है कि अभी तक चूँकि गर्दनीबाग धरना स्थल पर मैं ऐसा कहूँ कि समझा समझा के मैं थक जाता था, फिर बाद में मैं जब लोक शिक्षकों से पूछता था कि आप क्या समझे, रिजल्ट आया कुछ नहीं। तो अभी तक यही विडम्बना है। ग्रुप में मैसेज आता है, कोई कहता है कि सर जो पिटिशनर नहीं बने उसका क्या हुआ, जो नहीं बने उसका क्या हुआ। अभी कहना ये है तो अभी तो आप लोगों से कहा जा रहा है कि आप ग्रुप में जुड़िए। अगर मान के चलिए आगे जो भी निर्णय लेना होगा सबों से निर्णय लिया जाएगा, सबों से विचार लिया जाएगा, सबों का विचार जैसा होगा वैसा किया जाएगा। अभी तो आपसे कहा जाता है कि ग्रुप में जुड़िए। और रह गया कि आपका रहता है कि किसी को पैसा नहीं देना है, किसी से नहीं लेना है, आपसे पैसा कौन मांग रहा है? मान के चलिए आप हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट जो भी केस लड़ने के लिए जाते हैं, अभी तक आपका खर्च क्या हुआ होगा? आपने एक हज़ार दिया होगा, दो हज़ार दिया होगा, चार हज़ार दिया होगा, पाँच हज़ार दिया होगा, दस हज़ार दिया होगा।
और अभी आप हाई कोर्ट में जाइए अकेले केस लड़ने के लिए, आप देखिएगा जो सीनियर वकील हैं उनका किसी का एक लाख फीस है, किसी का पचास हज़ार है। और सुप्रीम कोर्ट में जाइएगा तो एक वकील का लाखों लाखों फीस है, लाखों लाख फीस है। तो अनौपचारिक अनुदेशक क्या उनके लिए मान के चलिए कोई नियम कानून नहीं था, वो केस जीत के आ गए। शिक्षा मित्र अपने समान काम के बदले समान वेतन के मुद्दा पर सुप्रीम कोर्ट से लड़के आ गए। लेकिन लोक शिक्षक को क्या है कि आपका जो भी केंद्रीय नेतृत्व है, आप क्या है आज तक कभी किसी को समझे ही नहीं। ऐसा मैं कहूँ कि आप जो भी आपके लिए प्रयास करते हैं आप उसको बेगारी समझने लगते हैं। तो ये क्या है कि ये सब आपका डिफ़ॉल्ट है। जब तक कहने का मतलब है जो पढ़ता लिखता है कोई किस लिए, उसका क्या उद्देश्य होता है, पढ़ाई शिक्षा का परिभाषा क्या है, शिक्षा के मनु शिक्षा से मनुष्य का तात्पर्य है मनुष्य का सर्वांगीण विकास, अर्थात मानसिक, चारित्रिक और शारीरिक विकास। आप जैसे क्या है कि कोर्ट में जाते हैं, हार के फिर चले आते हैं, फिर भी आपने क्या है कि पुराने अनुभवों से आपने शिक्षा हासिल नहीं किया, नहीं लिया। तो कहना ये है कि इसमें स्पष्ट लिखा हुआ है कि कुछ लोक शिक्षक नियोजित कर लिए गए हैं। अभी बिहार के जो भी शेष बचे हुए लोक शिक्षक हैं उनसे कहना है कि पहले आप ग्रुप ज्वाइन करिए, तो कोई पिटिशनर बनने के लिए। मैं आपको ये मेरा जो स्टेटमेंट है आप जान लीजिए, अभी तक बिहार में जितने लोक शिक्षक पिटिशनर बने और जिन्होंने मांग कर दिया कि मेरा एज में, मेरे एज में छूट दिया जाए, सबों का पिटिशनर बनना, मैं ऐसा कहता हूँ, रिकॉर्ड में आप नोट कर लीजिए, आपका व्यर्थ गया। आप एज में छूट लेकर क्या करिएगा? अभी जो केस लड़ा जा रहा है उसका मांग यही है कि जब कुछ लोग शिक्षक नियोजित कर लिए गए हैं, जो शेष बच गए हैं उनको भी समायोजन कर लिया जाए। जब आपने लोक शिक्षण केंद्र को प्राथमिक विद्यालय का दर्जा दे दिया तो जो शेष बच गए हैं उनको भी आप रखिए। तो जब विद्यालय पास तो मास्टर क्यों फेल? तो यहाँ इस बिना पर लड़ा जा रहा है। तो बिहार के लोक शिक्षकों से ये कहना है कि क्या है कि एक कहावत था कि बेकार मवास कुछ क्या कर, कुछ कर ना सके तो कुछ कहा कर। आप क्या हैं, लोक शिक्षक अभी बिहार के ऐसे हो गए हैं कि वो अपने परिवार के लिए, अपने समाज के लिए, क्या है अपने घर के लिए एक तरह से समझिए तो एक बोझ बन गए हैं। और इसका मान के चलिए जो भी जो जो इसका मान के चलिए ऐसा कहें कि जो भी खेले अभी तक लोक शिक्षकों का जो भी कार्य संपादन किए, यानी कि गलत शॉट खेले, हिट विकेट हो गए। और हिट विकेट का कारण बिहार में या भारत में संपूर्ण विश्व में कौन ऐसा संद है कि जो बिना लड़े हार मान ले?
और मैं आपसे क्या कहूँ, तो अभी तक लोक शिक्षकों का जो ग्रुप में मैसेज आता है 2000 समझिए तो 2012 के बाद मैं कंटिन्यू लोक शिक्षकों को समझाते आ रहा हूँ। विडम्बना ये है कि लोक शिक्षक आज तक नहीं समझा, न तो लोक शिक्षक समझा यानी कुछ, न तो लोक शिक्षक के पति समझे, न लोक शिक्षक के जो भी थे। यानी कि क्या है, आप जान लीजिए समय क्या होता है, समय इंसान को सब कुछ सिखा देता है। बिहार के लोक शिक्षक को आप बेरोजगार हैं, आप में जो दो तीन फॉल्ट देखा गया, एक तो क्या है कि आप आज तक कभी किसी को समझने के लिए तैयार नहीं होते हैं। जो आपका कार्य कराना चाहता है, जो आपको हेल्प करना चाहता है, उसी को धरो रे, पको रे, मारो रे, ये करो रे, वो करो रे, उसी को गाली दो। लेकिन आप किस लायक हैं? न तो आप हाई कोर्ट में अच्छा से लड़ सकते हैं, न आप सुप्रीम कोर्ट में लड़ सकते हैं, न आप किसी को जियो और जीने दो के सिद्धांत पर चलने दे सकते हैं। आपका सिर्फ काम है कितना भी आपको समझा दिया जाए, आप ऐसा कहें कि आपको कौन सा, किस शब्द से आपको संबोधन किया जाए। तो यही है, सबसे पहले क्या है कि आपका जो भी आपको लीड करना चाहता है, आप उसके बात को पहले समझने का तो कोशिश करिए। अभी आपको कहा गया है ग्रुप में जुड़िए, आप मांग कर रहे हैं पिटिशनर बनो। मैं दावे के साथ कह रहा हूँ, बिहार में कितने परसेंट सक्रिय लोक शिक्षक हैं जो पिटिशनर नहीं बने, एक बार नहीं बने, बार बार बने, और वो बन के क्या किए, वो हाई कोर्ट पर समझिए एक एक तरह से जाके उसके रिकॉर्ड में एक बोझ बन गए। उनको लड़ना क्या चाहिए था, लड़के क्या आए, और फिर क्या है सुप्रीम कोर्ट जाना चाहिए था। फिर क्या हुआ कि फिर जहाँ थे यानी जहाँ से चले फिर वहीं पहुँच गए। तो फ़ायदा इतने दिनों में क्या हुआ आपके लिए? देखिए प्रयास किया गया। 2013 में एक केस आपके लिए पटना हाई कोर्ट में फाइल किया गया था। उस केस के आलोक में मान के चलिए जो केस संख्या था, आपको मैं फिर से बता दूं, एक पटना हाई कोर्ट में याचिका संख्या था इक्कीस चार जीरो छः ऑब्लिक दो हज़ार तेरह, मोहम्मद Merajuddin अध्यक्ष लोक शिक्षक संघ। उस केस में बिहार सरकार से देखिए आदेश भी पारित कराया। इसमें प्रधान सचिव इतना तो लिखा जो कुछ लोक शिक्षक नियोजित किए गए, कम से कम ये अब मूल अधिकार का मामला बनता है कि जब कुछ बहाल कर लिए गए तो शेष क्यों नहीं। अन्य से पूछिए कि उनका क्या योगदान रहा, और योगदान भी रहा, वो सबसे पहले गए और सबसे पहले हिट विकेट हो गए, उनको जाना चाहिए था सुप्रीम कोर्ट। तो कहने का मतलब बिहार के जो भी लोक शिक्षक हैं, आप अभी तक जो भी पिटिशनर बने, जो भी ये किए, आप क्या किए, आपको बधाई हो, आपको मुबारक हो। आपसे ये कहा जाता है कि आप ग्रुप में जुड़िए। अभी जो भी एलपीए का आदेश आता है उसमें जो भी आता है उसका अध्ययन करके अगर पटना हाई कोर्ट के फेवर में, अगर पटना हाई कोर्ट अगर लोक शिक्षकों के फेवर में एलपीए का आदेश आता है तो अच्छी बात है, उसी का आदेश लगाकर आपके लिए भी प्रयास किया जाएगा। बाय the way अगर सुप्रीम कोर्ट जाने का अवसर होता है तो सुप्रीम कोर्ट जाया जाया जाएगा। कम से कम आप बैट एंड वॉच, कम से कम आप देखिए और इंतज़ार तो करिए। आप ये भी नहीं कर सकते हैं, ना आप ग्रुप में जुड़ सकते हैं, ना आप चैन से बैठ सकते हैं। अरे आप बेरोजगार हैं, इसका जिम्मेवार कौन है? इसका जिम्मेवार आप हैं। आपने कभी अपने दिमाग का आईक्यू का कभी इस्तेमाल ही नहीं किया। आपसे कहा कुछ जाता है, आप सुनते क्यों हैं कि कुछ और हैं। आपसे कहा जाता है कि ग्रुप में अभी जुड़िए, कम से कम आप लाइन में तो रहिए। अगर एक केस का पॉजिटिव आता है तो फिर उसका क्या है कि उसी केस का साइटेशन आपके लिए भी एक उदाहरण बन जाएगा, आपके लिए भी क्या है जो उसी को लगा के आपके लिए भी आगे अच्छा प्रयास किया जाएगा। तो सबसे पहले स्टेज नंबर वन कि अभी आप ग्रुप में जुड़िए, जो आने वाले दिनों में जैसा होगा तू डाल डाल तो हम पात पात देखा जाएगा। भले ही सही, देखिए 2000 जब से मैं आया तब से क्या है कि आपके लिए भले ही धीरे ही सही आपके लिए प्रयास कर रहा हूँ। आपके लिए देखिए लोक शिक्षा के लिए सीबीआई के यहाँ गया, लोकायुक्त के यहाँ गया, आपके लिए मानवाधिकार आयोग में गया, आपके लिए प्रधानमंत्री ऑफिस गया, आपके लिए राष्ट्रपति महोदय के ऑफिस गया, आपके लिए कहाँ नहीं गया, क्या प्रयास नहीं किया, आपके लिए आपके ज़िला में गया, आपके लिए आपके घर तक गया, आपने रिजल्ट क्या दिया। चूँकि क्या है कि अगर आपके कहने से अगर हो जाता तो फिर कहना क्या था। तो लोक शिक्षकों से ऐसा कहना है कि अभी तक जो आपका रिकॉर्ड जो आप पर स्टडी अध्ययन किया जाता है, अगर कहा जाए कि कौन ऐसा संध है, कौन ऐसा भुक्तभोगी है, अकेले लड़ लड़ने वाला लोग सुप्रीम कोर्ट से जाके लड़ के चला आता है, लेकिन पूरे बिहार में लगभग रिकॉर्ड में तीस हज़ार लोग शिक्षक थे, उनका जो स्थिति है छुपा नहीं है। आपसे यही निवेदन है कि आप कुछ नहीं कर सकते हैं तो कृपया शांति बना कर रखें, जोड़ो तोड़ो नहीं जोड़ो, और जो भी कम से कम बिना मतलब अननेसेसरी आप जो कमेंट करते हैं उससे आपका कोई लेना देना नहीं। आप मान के चलिए आप पैसा दीजिएगा पिटिशन बनने में, आपसे क्या उम्मीद किया जाए, क्या आप दे सकते हैं? 500 दे सकते हैं, 1000 दे सकते हैं, 2000 दे सकते हैं, लेकिन अगर क्या है, अगर आप जीत जाते हैं तो आपका सात पीढ़ी समझिए उसका कल्याण हो जाएगा। तो लोक शिक्षक चूँकि क्या है कि बातें ज़्यादा नहीं होना चाहिए, काम होना चाहिए। आप अगर लड़ना चाहते हैं तो जाइए, आपको मना किसने किया है। अभी भी एलपीए एक पटना हाई कोर्ट में एलपीए 432 ऑफ 2024 पेंडिंग है, अभी भी मान के चलिए उस पर कार्य हो रहा है। आप आए तो आपका welcome, नहीं आए तो भी आपका welcome. चूँकि चौबे चलन छब्बे बने दुबे बनकर लौटे, तो आपका चूँकि बहुत सा ऐसा संस्था है जिसमें क्या है, जो भी सदस्य हैं वो पॉजिटिव उनका कमेंट आता है। एक लोक शिक्षक ही ऐसा है जिसको हमें, मुझे ऐसा लगता है सुशील कुमार मोदी साहब कहे थे कि लोक शिक्षक को भगवान भी नौकरी नहीं दिला सकते हैं। इत्तेफाक से मैं लोक शिक्षक के ही एक दिन कार से पटना में था तो देखा उनके डेड बॉडी को गाड़ी पर ले जाया जा रहा था, यानी वो स्टेटमेंट देकर सुशील मोदी साहब इस दुनिया से प्रस्थान कर गए। लेकिन क्या है कि लोक शिक्षकों में कुछ सच्चाई था, इसीलिए उसका अस्तित्व है। तो अब मान के चलिए यही आपसे निवेदन किया जाता है कि आप अननेसेसरी बातें नहीं बोलिए। आपको अगर क्या है, अगर ग्रुप में नहीं रहना है तो आप लेफ्ट कर जाइए, आपको जाना है सुप्रीम कोर्ट जाइए, आपको जो करना है करिए, लेकिन जिससे सब पूरे बिहार के लोक शिक्षकों का हित हो वही काम करिए। आप मान के चलिए भुक्तभोगी हैं, ये बात सत्य है, आपको क्या है आपके साथ खिलवाड़ हुआ है, लेकिन आप गलत हमेशा स्टेप लेते हैं, इसका जिम्मेवार कहीं ना कहीं आप ही हैं। चलिए ये चैनल देखने के लिए धन्यवाद।